आप सभी लोगों का वेलकम अपने YouTube चैनल HK Biology गुरू आप जो परिवार रेगुलर जो आपके साथ जुड़ करके कांप कर रहा है बेटा उसी चीज को लेकर के हमारा next topic इसके पहले हमने आपको पढ़ाया था बेटा Population Density Class 12 Ecology का जो टापिक था उसी को आज हम continue करेंगे बहुत छोटा सा टापिक है Population Growth का जिसे हम कह रहे हैं Growth Model के रूप में समझेंगे वैसे Population Growth का मतलब क्या हुआ हमने आपको बताया बेटा Population Growth का मतलब यह है किसी भी पर्टिकुलर एरिया में अगर इंडिविज्वल इंक्रीज हो रहे हैं तो वो Population Growth कहलाएगा किलियर है ना? लेकिन इस चीज को समझने के लिए अगर हम इसका एक Model Plot करें तो आप बताये हमें कि बिटा उदारण के तौर पर यह हमने X Axis लिया है और यह हमने Y Axis लिया है किलियर है? जैसा कि हमने बताया था Y Axis Age को Represcent करता है अगर किसी भी Particular Area में Resources बहतर होंगे Resources अच्छे होंगे तो जाहिड सी बात है Population Growth होगा और Exponential होगा तो अगर हम यहाँ पर देखें तो According to NCRT जो Population Growth है बिटा Exponential हो रहा है Understood? Means Population Growth बढ़ गई है और यह सारी Population जो Individual Increase हो रही है बिटा वो Depend कर रहा है Resources पर आप देखें This Represented Exponential Growth Clear? Exponential Growth हो रही है तो Growth Model को दो तरीके से पढ़ते हैं Exponential Growth और दूसरा है Logistic तो Logistic में क्या होगा? वो बिटा Increase तो होगा बट उसका एक Condition यह होगा कि कुछ समय के बाद वो Constant हो जाएगा इसका रीजन यह है अगर किसी Particular Area में Way of Competition Resources के लिए कम होगा तो जाइड सी बात है वहाँ पर लोगों को रहने में सुविदा होगी और जब सुविदा होगी तो वहाँ पर Competition नहीं होगा That situation is called Exponential Growth लेकिन जब किसी भी Area में Resources की कमी हो जाए और at that time वहाँ पर should create Competition क्यों भई? भई सबका उद्देश क्या है? खाना खाना और Resources का मतलब हमें जो Need है हमें जो चाहिए वो मिलना चाहिए और अगर उसके लिए Competition होगा तो जाहिर सी बात है Death Ratio सुरू हो जाएगा और ऐसा होने से Population की Growth Decrease होती है इसका मतलब यह हुआ बिटा जो Logistic Growth है इसमें Competition होने की वज़े से अब यह Competition अलग-अलग हो सकता है Same Species के बीच हो सकता है Different Species के बीच भी हो सकता है कहीं ना कहीं खाने के लिए जगह के लिए ठीक है ना Competition होगा जिससे जो Population Growth है वो Growth Exponentially ना सो करके आप देखे कुछ समय तक तो Growth हुई लेकिन उसके बाद Constant हो जाती है तो यह वाला जो Expression है बिटा सो कर रहा है Logistic Growth और यह बिटा आपका है Exponential Growth तो हम लोग Growth Model को दो तरीके से Express करते हैं Logistic और Exponential Growth किलियर हो गया और जिसका फार्मूला आपने लास्ट क्लास में पढ़ा था बिटा N क्या था Population Density ठीक है Time T पर ठीक है ना One Time के लिए क्या था N T है ना Birth Rate Plus Immigration Minus Death Rate Plus Immigration ये Equation आपको ध्यान रखना है ठीक है ना जितने बर्थ हुए है Death क्या करेंगे भई ये Death हुए तो जारी से बात कमी हुई है उनको हम माइनस कर देंगे वो हमारी Density निकलाएगे किलियर हो गया आज के लिए इतना ही ये हमने आपको किलियर किया बटा Population Model Next Class में हम लेकल के आएंगे इसके आगे की Classes बहुत बहुत धन्यबाद बहुत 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 बहुत